Gabapentin. Gabapentin is an anti epileptic drug. तो इसका जो एक्शन होगा that is anti convulsant. इसके अलावा हम इसको यूज़ कर सकते हैं as an adjunct for the treatment of partial seizures. इसके अलावा हम इसको यूज़ कर सकते हैं the treatment of neuropathic pain, क्योंकि gabapentin जो है वो एक एनाल्जेसिक भी है। सो, अगर anti-epileptic drugs के मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की बात करें तो इन ड्रग्स ने ग्लूटामेट की क्वांटिटीज़ को डिक्रीज़ करना और गाबा की क्वांटिटीज़ को इंक्रीज़ करना है, क्योंकि ग्लूटामेट जो है वो एक्साइटेटरी न्यूरोट्रांसमीटर और गाबा जो है वो इनहिबिटरी न्यूरोट्रांसमीटर है। सो, अगर मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की बात करें तो कुछ न्यूरॉन्स होंगे जिन्हें हम कहेंगे ग्लूटामिनर्जिक न्यूरॉन्स जो कि ग्लूटामेट सिक्रीट करेंगे, और कुछ न्यूरॉन्स होंगे उन्हें हम कहेंगे गबर्जिक न्यूरॉन्स जो कि गाबा सिक्रीट करेंगे। सो ग्लूटामिनर्जिक न्यूरॉन्स में ग्लूटामेट्स को वेसिकल्स के अंदर पैक करेंगे, then वो रिलीज होंगे और जो ग्लूटामेट है वो पोस्ट साइनेप्टिक न्यूरॉन के ऊपर जाएगा। अब पोस्ट साइनेप्टिक न्यूरॉन के ऊपर डिफरेंट रिसेप्टर्स हो सकते हैं। फॉर एग्जांपल इसके ऊपर N M D A receptors भी हो सकते हैं और इसके साथ साथ एम्पा रिसेप्टर्स भी हो सकते हैं। अब जब ग्लूटामेट इनके साथ बाइंड करेगा तो ये दोनों क्या करेंगे, सोडियम की कंडक्टर्स कराएंगे। सो जब सोडियम ज़्यादा से ज़्यादा सेल के अंदर आएगा तो उसकी वजह से डीपोलराइजेशन होगी, जब डीपोलराइजेशन होगी तो एक्साइटेशन होगी और एपिलेप्सी होगी। अब इसी पोस्ट साइनेप्टिक न्यूरॉन के ऊपर कुछ ना कुछ सोडियम चैनल्स भी हैं, यहाँ से भी ये पाथवे जो है वो कंटिन्यू हो सकता है। तो अब जो प्री साइनेप्टिक ग्लूटामिनर्जिक न्यूरॉन की अगर बात करें तो ग्लूटामेट रिलीज़ क्यों होता है, ये रिलीज़ सोडियम और कैल्शियम चैनल से रिलेटेड है। सो, जब सोडियम चैनल्स एक्टिवेट होंगे तो एक्शन पोटेंशियल जो है वो ट्रांसफ़र करेगा, और जब कैल्शियम चैनल्स एक्टिवेट होंगे तो उसकी वजह से एक्सोसाइटोसिस होगी, वेसिकल्स जो है वो रिलीज़ होंगे। इसके अलावा अलावा कुछ हमारे पास गबर्जिक न्यूरॉन्स हैं जो कि इनहिबिशन कराते हैं। अब इसमें जो गाबा है वो वेसिकल्स के अंदर पैक होता है, then वो साइनेप्स पे रिलीज़ होता है। यही जो गाबा है ये पोस्ट साइनेप्टिक गाबा रिसेप्टर्स के ऊपर जाएगा और उन्हें एक्टिवेट करेगा। सो जो अब पोस्ट साइनेप्टिक गाबा रिसेप्टर्स हैं उनके ऊपर कुछ साइट्स होती हैं जिसे बेंजोडाइजेपिन बाइंडिंग साइट भी कहते हैं और बारबिचुरेट बाइंडिंग साइट भी कहते हैं। सो गाबा रिसेप्टर करेगा क्या कि अल्टीमेटली ये क्लोराइड की कंडक्टर्स को इंक्रीज़ करेगा, ज़्यादा से ज़्यादा क्लोरीन पास करेंगे, जिसकी वजह से होगा क्या कि हाइपर पोलराइजेशन होगी। हाइपर पोलराइजेशन होगी तो एक्साइटेशन जो थी उसकी इनहिबिशन हो जाएगी और हम कहेंगे कि न्यूरोनल एक्टिविटी जो है वो डिक्रीज़ कर गई, यानी एपिलेप्सी जो है वो ख़त्म हो गई है। सो जो एक्स्ट्रा गाबा साइनैप्स में बचेगा ये थोड़ा बड़ा रिस्टोर भी हो जाएगा, किसके थ्रू, गाबा ट्रांसपोर्टर्स के थ्रू, जिसे हम कहेंगे गैट वन, जी ए टी वन, और इस तरह जो गाबा का साइकिल है वो कंटिन्यू होगा। अब न्यूरॉन्स के अंदर कुछ एंजाइम्स होते हैं जिन्हें हम कहते हैं गाबा टी यानी गाबा ट्रांसफरेसेस, जो कि इस गाबा को मेटाबोलाइज कर देंगे to succinic semi aldehyde which is inactivated product. So succinic semi aldehyde GABA का बन सकता है। सो, अब इस सिनेरियो में हम डिफरेंट ड्रग्स जो हैं वो यूज़ कर सकते हैं एपिलेप्सी को ट्रीट करने के लिए। सबसे पहले कार्बामेज़ेपिन। कार्बामेज़ेपिन क्या करेगा, it's going to block the sodium channels. So जो सोडियम चैनल्स हैं इनको जो चीज़ ब्लॉक करेगी This is carbamazepine, जिसकी वजह से एक्शन पोटेंशियल जो है वो फॉल कर जाएगा और एपिलेप्सी जो है वो ट्रीट हो जाएगी। इसके अलावा हम इथोसक्सीमाइड भी यूज़ कर सकते हैं। अब इथोसक्सीमाइड क्या करेगा, जो इस न्यूरॉन के ऊपर कैल्शियम चैनल्स हैं ये इनको ब्लॉक कर देगा। अब नॉर्मली इन कैल्शियम चैनल्स ने स्पाइक एंड वेव पैटर्न जो है उसको मेंटेन करके रखा हुआ है, जिसकी फ्रीक्वेंसी अराउंड अबाउट थ्री हर्ट्स है। सो जब हम इथोसक्सीमाइड देंगे और कैल्शियम चैनल ब्लॉक हो जाएगा तो हम कहेंगे कि एपिलेप्सी जो हमने वो ट्रीट कर दी है। इसके अलावा वेलप्रोइक एसिड दे सकते हैं। वेलप्रोइक वेलप्रोइक एसिड करेगा क्या, again it's going to block the sodium channels. So valproic acid sodium channels को ब्लॉक करेगा और इसके साथ साथ जो गाबा ट्रांसएमिनेज एंजाइम है जो कि गाबा को इनएक्टिवेट कर रहा था, मेटाबोलाइज कर रहा था, सो वेलप्रोइक एसिड इसको भी जाकर ब्लॉक करेगा, जिसकी वजह से गाबा की क्वांटिटीज़ जो है इंक्रीज़ कर जाएंगी। जब ज़्यादा से ज़्यादा गाबा होगा एक्टिवेट करेगा गाबा रिसेप्टर्स को, तो उसकी वजह से ज़्यादा से ज़्यादा हाइपरपोलराइजेशन होगी और इनहिबिशन होगी। उसके अलावा हम कुछ डायज़ेपाम्स यूज़ कर सकते हैं जो कि बेंजोडायज़ेपीन बाइंडिंग साइट के ऊपर जाएंगी, वहाँ पर एगनिस्ट है और क्लोराइड क्लोराइड चैनल्स की क्लोराइड चैनल्स को ओपन कराएंगे और क्लोरीन की कॉन्सेंट्रेशन को इंक्रीज़ कराएंगी, जिसकी वजह से हम आ, कह सकते हैं कि जो न्यूरॉन है वो हाइपरपोलराइजेशन में जाएगा और इनहिबिशन में जाएगा। सो डायज़ेपाम्स के बाद हम कुछ बार्बिचुरेट्स यूज़ कर सकते हैं जो कि अगेन गाबा रिसेप्टर्स के ऊपर बार्बिचुरेट बाइंडिंग साइट के ऊपर बाइंड करेंगे और क्लोराइड की कंडक्टेंस को इंक्रीज़ करेंगे। इसके अलावा अलावा जो बार्बिचुरेट्स हैं वो सोडियम और कैल्शियम चैनल्स को भी अफेक्ट करेंगे। सो बार्बिचुरेट्स के बाद हम यूज़ कर सकते हैं वाइगाबैट्रिन। वाइगाबैट्रिन क्या करेगा, this is irreversibly going to inhibit the GABA T. So vigabatrin irreversibly GABA T को इनहिबिट करेगा। उसके अलावा लेमोट्रिजीन यूज़ कर सकते हैं। अब जो लेमोट्रिजीन है this is going to decrease the glutamate release. So जो ग्लूटामेट की रिलीज है इसको कम करेगा लेमोट्रिजीन। इसके साथ साथ लेमोट्रिजीन क्या करेगा, सोडियम चैनल्स को ब्लॉक करेगा। सो जो सोडियम चैनल्स थे इसको लेमोट्रिजीन ने ब्लॉक किया, जिसकी वजह से हुआ क्या है कि पोस्ट साइनेप्टिक एक्साइटेशन जो है वो डिक्रीज हो गई है। लेमोट्रिजीन के बाद यूज़ कर सकते हैं टायगाबीन। टायगाबीन क्या करेगी, this is going to block the GABA transporter which is GAT one. So tiagabine is going to block GABA transporter. उसके बाद टोपिरामेट यूज़ कर सकते हैं। अब टोपिरामेट क्या करेगी, this is going to block the AMPA channel. So जब एम्पा चैनल जो है ब्लॉक हो जाएगा तो उसकी वजह से एक्साइटेशन जो है वो भी ख़त्म हो जाएगी। इसके साथ साथ टोपिरामेट और क्या करेगा, this is also going to block the sodium channels. तो जो सोडियम चैनल्स हैं इनको भी टोपिरामेट ब्लॉक करेगा। इसके साथ साथ topiramate is also going to potentiate the GABA channels.
सो ये सारे फंक्शन थे टोपिरामेट के। उसके बाद हम लेवेटिरासिटम यूज़ कर सकते हैं जो कि बाइंड करेगा synaptic vesicle protein S V A two के साथ। सो जो साइनेप्टिक वेसिकल प्रोटीन थी एस वी ए टू उसके साथ बाइंड किया है लेवेटिरासिटम ने, जिसकी वजह से ग्लूटामेट रिलीज जो है वो डिक्रीज़ हो गया। और फाइनली हम गाबापेंटिन यूज़ कर सकते हैं। सो जो गाबापेंटिन है ये क्या करेगी, this is going to bind to the calcium channels. Calcium channels भी पी, क्यू और एन, और इसकी जो सब टाइप होगी that is going to be alpha two gamma one and alpha two gamma two. So gabapentin calcium channels की इन सब सब साइट्स के ऊपर बाइंड करेगी, जिसकी वजह से ग्लूटामेट की रिलीज जो है वो डिक्रीज होगी। So there is decreased release of glutamate and there is increased release of GABA. So जब गाबा बढ़ जाएगी और ग्लूटामेट कम हो जाएगी तो हम कह सकते हैं कि एपिलेप्सी को हमने ट्रीट कर दिया है थ्रू गाबापेंटिन। तो अगर स्पेसिफिकली बात करें गाबापेंटिन के मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की, तो हमें पता है कि जो ग्लूटामिनर्जिक न्यूरॉन्स है उसने ग्लूटामेट रिलीज़ करना होता है, और ये जो ग्लूटामेट है ये एक्साइटेटरी न्यूरोट्रांसमीटर है, और ये ग्लूटामेट इसलिए रिलीज़ करता है जब कैल्शियम का इन्फ्लक्स होता है। सो जब कैल्शियम का इन्फ्लक्स होता है, सेल के अंदर कॉन्सेंट्रेशन इंक्रीज होती है, तो साइनेप्टिक वेसिकल्स जो है वो एक्सोसाइटोसिस स्टार्ट करते हैं और ग्लूटामेट रिलीज़ होता है। सो गाबापेंटिन क्या करेगी, ये इन कैल्शियम चैनल्स को ब्लॉक करेगी। अब जो कैल्शियम चैनल्स हैं वो हमारे पास पी, क्यू या फिर एन टाइप के भी हो सकते हैं, और इन कैल्शियम चैनल्स के ऊपर डोमेन्स होती हैं, सब यूनिट्स होते हैं which are alpha two delta one and alpha two delta two. So जो गाबापेंटिन होती है वो इन दोनों डोमेन्स के ऊपर बाइंड करती है और कैल्शियम चैनल्स को ब्लॉक करती है। कैल्शियम चैनल्स पी, क्यू या एन भी हो सकते हैं। सो जब कैल्शियम चैनल्स जो है वो ब्लॉक हो जाएंगे, उसकी वजह से जो एक्सोसाइटोसिस होगी वो डिक्रीज़ हो जाएगी और जो ग्लूटामेट की रिलीज़ थी वो भी डिक्रीज़ या इनहिबिट हो जाएगी। So glu-, glutamate was an excitatory neurotransmitter. अब एक्साइटेटरी न्यूरोट्रांसमीटर नहीं है तो हम कह सकते हैं कि गाबापेंटिन जो है वो एंटी एपिलेप्टिक ड्रग है। इसके अलावा गाबापेंटिन और क्या करेगी, जो गबर्जिक न्यूरॉन्स होंगे, जो गबर्जिक नर्व्स होंगी, वहाँ से गाबा के रिलीज़ को प्रमोट कराएंगी। और ये जो गाबा है this is an inhibitory neurotransmitter. So excitatory neurotransmitter decrease हो गया है और इनहिबिटरी न्यूरोट्रांसमीटर जो है वो इंक्रीज हो गया है। सो इस तरह कह सकते हैं कि जो गाबापेंटिन है this is an anti epileptic drug. तो अगर फार्माकोकाइनेटिक्स की बात करें तो गाबापेंटिन ओरली एडमिनिस्टर करते हैं। इसकी जो एक्सक्रीशन है that is unchanged by renals और हाफ लाइफ है सिक्स आवर्स, और ये हाफ लाइफ इंक्रीज हो सकती है जब पेशेंट को कोई रीनल इम्पेयरमेंट हो।
क्लिनिकल यूज़ gabapentin को यूज़ कर सकते हैं as an adjunctive treatment for partial seizures. इसके अलावा न्यूरोपैथिक पेन में भी gabapentin दे सकते हैं। टॉक्सिसिटी साइड इफ़ेक्ट्स में gabapentin से सिडेशन हो सकती है, डिजीनेस हो सकती है और अनस्टेडीनेस हो सकती है। तो फाइनली अगर सारी anti-epileptic drugs को हम समराइज़ करें तो इसमें कुछ ना कुछ ग्रुप्स बन सकते हैं। तो जो पहला ग्रुप है उसमें हम पार्शल और टॉनिक क्लोनिक सीजर्स जो हैं ट्रीट करेंगे। सो इस ग्रुप में valproic acid, carbamazepine, lacosamide, topiramate, phenytoin, phenobarbital, levetiracetam, lamotrigine, pregabalin, perampanel और रेटिगाबिन आ सकते हैं। उसके बाद जो सेकंड ग्रुप है उसमें हम एब्सेंस सीजर्स ट्रीट करेंगे। सो, इसमें डिफरेंट कैटेगरीज हैं। अगर शॉर्ट एक्टिंग देखें तो उसमें डायज़ेपाम, लोराज़ेपाम आएंगे। अगर लॉन्ग एक्टिंग देखें तो उसमें फेनिटोइन आएंगे और जो अदर्स है उसमें फॉस्फेनिटोइन और फिनोबार्बिटल आ सकते हैं। देन एक और थर्ड ग्रुप है जिसमें हम एब्सेंस सीजर्स ट्रीट करेंगे। सो एब्सेंस सीजर को हम ट्रीट कर सकते हैं ethosuximide, valproic acid, clonazepam, lamotrigine, levetiracetam और ज़ोनिसामाइड के थ्रू। फिर एक और ग्रुप है जिसमें हम मायोक्लोनिक सीजर्स को ट्रीट करेंगे। So for myoclonic seizures we are going to use valproic acid, lamotrigine, clonazepam, zonisamide, levetiracetam and topiramate. इसके अलावा कुछ और ड्रग्स हैं जिन्हें हम कहते हैं बैकअप ड्रग्स या फिर एडजंक्ट्स। उसमें फेल्बामेट, gabapentin, रुफिनामाइड और वाइगाबेट्रिन आ सकते हैं। तो एपिलेप्सी के अलावा हमारे पास कुछ और ड्रग्स हैं जिन्हें हम यूज़ कर सकते हैं बाकी मूवमेंट डिसऑर्डर्स में। सो मूवमेंट डिसऑर्डर्स में जो पहला डिसऑर्डर है दैट इज़ ट्रेमर्स। ट्रेमर्स की ट्रीटमेंट में propranolol, metoprolol, gabapentin, topiramate, primidone और बॉटुलिनम आ सकते हैं। जो दूसरा मूवमेंट डिसऑर्डर है उसमें हंटिंगटन्स डिजीज़ आ सकते हैं। सो हंटिंगटन की ट्रीटमेंट में हैलोपेरिडोल, परफेनाजीन, रेसरपिन और टेट्राबेनाजीन यूज़ कर सकते हैं। जो थर्ड मूवमेंट डिसऑर्डर है उसमें टॉरेट सिंड्रोम आ सकता है। सो टॉरेट सिंड्रोम में हैलोपेरिडोल, पाइमोजाइड, क्लोनिडीन, उसके अलावा कार्बामेज़ेपिन और क्लोनाज़ेपाम यूज़ कर सकते हैं। और जो fourth movement disorder that is acute dystonia. So dystonia में बेंज़ट्रोपिन और डाइफेनहाइड्रामीन यूज़ करेंगे। उसके बाद ट्रेव्स डिस्काइनेसिस, उसमें हम ड्यूटेट्राबेनाजीन यूज़ करेंगे और वेलबेनाजीन यूज़ करेंगे। Then finally we have Wilson's disease. Wilson's disease को कहते हैं हेपेटोलेंटिकुलर डिजनरेशन और उसमें पेनिसिलामीन यूज़ कर सकते हैं, डाइमिथाइलसिस्टीन, ट्राइएंटीन यूज़ कर सकते हैं और टेट्राथायोमोलिब्डेट यूज़ कर सकते हैं।